हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपके लिए लेके आए हैं कटहल की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी आप खाएँगे, इसके आगे मटन और नॉनवेज खाना ही भूल जाएँगे।
ये सब्ज़ी हमने बहुत ही नए तरीके से बनाया है। आप इसको एक बार ज़रूर बनाएँ। और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएँ, वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहेगी। इसके लिए हमने आधा किलो के लगभग कटहल ले लिया है और इसको इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में हमने काट लिया है। अब हम एक कुकर लेंगे, गैस पे रख दिया मैंने कुकर को। उसमें एक गिलास के लगभग हम पानी डालेंगे और थोड़ा सा उसमें नमक, हल्दी और ये और ये काली मिर्च डाल दिया है मैंने। और इसमें हम मिक्स करके और कटहल इसमें उबालने के लिए डाल देंगे। नमक डाला है ताकि मसाला नमक इसके अंदर तक घुस जाए। अब इसे हम कुकर को बंद कर देंगे और दो सीटी लगा के इसको हम उतार देंगे। जब तक हम प्याज काट लेते हैं, हमने दो प्याज लिया है। दो प्याज को हम छील लेंगे और इसे हमको इस तरह से काटना है। इसको एकदम बारीक जैसे नहीं काटना है। अब इसे हम एक प्याज में दो टुकड़े करेंगे और उसको हमको इतने मोटे मोटे में काटना है। इसको ज़्यादा महीन में नहीं काटना है। आप इतने इतने मोटे में ही काटना है। और ये देखिए मेरे दोनों प्याज कट चुके हैं। इस तरह से आपको सारा प्याज काट लेना है। अब हम कुकर की सीटी निकाल देंगे। फिर उसके बाद हम कटहल को देखेंगे कि मेरा कटहल कितना पका है कि नहीं। इसके बाद हम कटहल को एक चम्मच में लेंगे और उसे हम कट करके देखेंगे कि मेरा कितना हो गया है। ये साठ परसेंट तक हो गया है और थोड़ा सा बाकी है तो उसको हम फ्राई करेंगे तो हो जाएगा। इसको हम पानी से निकाल देंगे। पानी से निकाल दिया है। अब कुकर को हमने फिर से गैस पे रख दिया है और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल और इसे हम सरसों का तेल गरम हो जाए, फिर उसके बाद हम डालेंगे ये कटहल। कटहल को हमको फ्राई करना है। इसको लाल होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने से कटहल का स्वाद और भी बढ़ जाता है और उससे ज़्यादा भी थोड़ा सा पक जाता है। और ये देखिए कटहल बिल्कुल लाल हो गया है। अब इसको हम एक बाउल में निकालेंगे। ये खूब अच्छे से फ्राई हो गया है।
इसको हमने एक बाउल में निकाल दिया है। अब इसमें हम फिर से हमने कुकर में तेल डाल दिया है। ये देखिए मेरा फ्राई हो गया है कटहल। फिर से हम उसको उसी कुकर में तेल डाल के तेज़पत्ता डाल दिया है और ये कुछ खड़े गरम मसाले हैं, इसको भी हमने डाल दिया है, बड़ी इलायची और ये रहा जीरा। अब इसे हम हल्का सा ब्राउन होने तक भूनेंगे और उसमें हमने हरी मिर्च डाल दी है और ये लहसुन लहसुन मैंने खड़ा ही डाला है, इसको काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने मसाला ऐसा इसको पकाया है कि लहसुन एकदम गल जाएगा। और इसमें मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दी है ताकि मुझे तीखा बनाना है। और अब इसमें हम डालेंगे प्याज। प्याज को भी हमने दो प्याज काटे थे, सारे डाल दिया है इसमें। अब इसे भी हम हल्का धीमी आंच में भूनेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे। इस तरह से देखिए प्याज मेरा हल्का हल्का हो गया है, इसको ज़्यादा भूनना नहीं है। और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और नमक थोड़ा कम डालें क्योंकि उसमें मैंने पानी में जो नमक डाला था। और फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी और थोड़ा सा ये डाला है, इसे भी हम मिक्स कर देंगे। इस तरह से देखिए प्याज मेरा थोड़ा लगभग हो गया है। और इसमें हमने डाल दिया है टमाटर, कटे हुए दो टमाटर डाल दिए हैं और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और एक मिनट के लिए इसको हम ढक देंगे ताकि टमाटर मेरा अच्छे से गल जाए। अब ये देखिए मेरा टमाटर हो गया है। अब इसको भी हम मिक्स करेंगे। फिर इसमें हम मीट मसाला डालेंगे। ये है मीट मसाला। मीट मसाला का मतलब ये नहीं कि मीट में ही पड़ता है, ये ये मसाला है, किसी चीज़ में पड़ जाता है। और ये मैंने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है कलर के लिए। और थोड़ा सा पानी डाल के एक कप के लगभग पानी डाला है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम कुकर में सीटी लगा देंगे। सीटी हमको एक से दो सीटी लगानी है ताकि जो मेरा मसाला है वो अच्छे से गल जाए। अब एक से दो सीटी हो गई है। जब सीटी पूरी निकल जाए उसके बाद ही हम इसको खोलेंगे। और ये देखिए हमारा टमाटर प्याज अच्छे से पक गया है। अब इसे हम चम्मच की सहायता से मिक्स कर देंगे ताकि जो प्याज, टमाटर, लहसुन है वो एकदम घुल जाए। आपको इस तरह से कर देना है।
और कितना अच्छा कलर आया है सब्ज़ी का। आप इस तरह से सब्ज़ी बनाएँगे, बहुत ही टेस्टी बनेगा और ग्रेवी भी इसकी बहुत ही थिक होगी। अब हमने मसाले को मिक्स कर लिया है अच्छे से। फिर से हम इसको गैस पे रख देंगे। मैंने इसे फिर से इस पर गैस पे रख दिया है। फिर इसमें हम कटहल डालेंगे। कटहल को हम अच्छे से मसाले के साथ मिक्स करेंगे। और ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी। आप ये खाएँगे तो इसके आगे नॉनवेज खाना भी भूल जाएँगे। और ये हमने पानी एक गिलास के लगभग डाल दिया है। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उसके हिसाब से इसको कर सकते हैं। और ये हमने इसकी दो सीटी लगा दी है कुकर बंद करके। और ये हमारा दो सीटी लगने के बाद ये हमारी तैयार हो गई है कटहल की। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। ये कितना यमी लग रहा है देखिए, जैसे लग रहा है कि नॉनवेज। अब इसे हम एक कटोरे में सर्व करेंगे। हमने इसे एक कटोरे में निकाल दिया है। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। आगे वीडियो देखने के लिए हमारे सब्सक्राइब बटन को दबाएँ। और ये रहा हमारी कटहल की सब्जी, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब। इसको आग एक बार हमारी ट्रिक से बनाएँ और हमें कमेंट्स में बताएँ कि ये सब्ज़ी कटहल की कैसी बनी थी। धन्यवाद।